सब सुखी हों, सब निरोगी हों, सर्वे भवन्तु सुखिने, सर्वे संतु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित दुख भागुई भारत सरकार ने पिछले साल इसी तरह का एक आंकड़ा और दिया, वो और भी दुख देता है, कि हमारे भारत देश में 40,000 बच्चे हर साल अंधे हो जाते हैं, विटेमिन एकी कमी से, अब 40,000 बच्चे अगर हर साल अंधे हो रहे हों, विटामिन एकी कमी से, तो इसमें शायद दवा की इतनी जरूरत नहीं, जितनी एजुकेशन की जरूरत है, जिस भारत में गाजर पैदा होती हो, जिस भारत में भरपूर दूद पैदा होता हो, जिस भारत में दही हो, जिस भारत में पनीर हो, जिस भारत में मुंफली हो, वहां के बच्चों को विटेमिन एकी कमी हो जाए, और वहां के बच्चे अंधे हो जाएं विटेमिन एकी कम के या 50 लाग बच्चों के डाइरिया के मरने के केसिज हैं ये रिपोर्टेड केसिज हैं अन्रिपोर्टेड जिनकी दर्ज ही नहीं है कहीं कोई सूचना वो और भी बड़े हो सकते हैं तो ये दो आंकड़े पढ़कर तो मेरा दिल दहल गया जब भरपूर गाजर पैदा हो र नहीं कि उनके आँ जानवरों की संख्या नहीं है वहाँ पर विटेमिन-ए की कमी से हजारों बच्चे अंदे हो जाए तो एक बार को समझ में आता है भारत जैसे देश में जहां प्रचूर भंडार है सस्ती कीमत पर विटेमिन-ए उपलब्द है वहाँ अगर हजारों धक्का लगता है दिल को आप इसमें बहुत बड़ी भूमी का निभा सकते हैं इस तरह की जो समस्याएं हमारे देश में हैं इनमें बहुत बड़ी भूमी का निभा सकते हैं विटेमिन सी की कमी हो जाए हमारे भारत देश में तो आप जानते हैं कि इस देश में विटेमिन C का बहुत बड़ा श्रोत है आवला आसानी से उपलब्द है 10-12-15 रुपई किलो में आसानी से उपलब्द है जब सीजन आता है तब आप इसको इकठा करके रख सकते हैं और इसको सालों साल इस्तेमाल कर सकते हैं अपने पतंजली योग पीट की तरफ से तो आवले के कई उत्पादन है लेकिन लोग चाहें तो इसको अपने घर में ही तैयार करके हमेशा के लिए रख सकते हैं इतना बड़ा श्रोत है विटेमिन C का अब हमारे पास प्रकरती ने दिया भगवान ने दिया विटेमिन A के शोर्त है विटेमिन B12 की तो भारत में कभी कमी नहीं हो सकती क्योंकि यहां के लोग जितने तरह की सबजियां खाते हैं जितने तरह के फल मौसमी फल खाते हैं सवाल ही नहीं उठता कि हमको विटेमिन B12 कभी कमी हो जाए ऐसे हमारे देश में प्रकर्थी के द्वारा जो बहुत सारे समरुद्ध पदार्थ हैं सस्ते हैं कीमत में आसानी से उपलब्द हैं हर जगे होते हैं सबसे बड़ी बात है कि आवला भारत में हर जगे आसानी से मिल जाता है गाजर भारत में हर जगे आसानी से मिल जाती है टमाटर हर जगे आसानी से मिल जाता है तो क्यों नहीं हम इनका हमारे मरीजों में हमारे देश के साधरन नागरिकों में प्रचलन बढ़ाएं और इस प्रचलन को हमारे देश में जितना ज़ादा आप बढ़ा देंगे हमारे मरीजों की फालतू दवाओं पे निर्भरता उतनी कम हो जाए केल्शियम की कमी के आपके पास जितने सारे मरीज आते हैं और आप उनको केल्शियम के बहुत सारे श्रोद बताते हैं और आप भारत में बहुत सारी सस्ती सस्ती चीजों से केल्शियम को उपलब्द करा सकते हैं सबसे आसानी से केल्शियम हमारे याँ उपलब्द है चूने के पत्थर के रूप में और चूने का पत्तर एक 50 पैसे का बजार से खरीदो, पानी में डालके उसको रखो, तो इतना चूना बन जाता है कि साल, दो साल, पांच साल, दस साल हम बहुत आसानी से अपने कैल्शियम की पूरे परिवार की जरूरत कम कर सकते हैं। आप भारत के लोगों को एक छोटी सी बात कहिए, विनमरता से मैं आप से कहना चाहता हूँ, को लोगों से कहिए कि कैल्शियम की कमी पूरी करनी है, तो सेंडोस की गोलियां ले आते हैं, कैल्शियम सेंडोस की सेकड़ों रुपई की गोलियां आती है, बिचारा गरीब आदम किसी को चूना खाओ चूना लगाने के लिए नहीं है खाने के लिए ये चूना लगाने की जो आदत आ गई है हमें अंग्रेजों से सीख सीख कर हमने चूना लगाना सीख लिया सबको पहले कोई इस देश में किसी को चूना नहीं लगाता था अंग्रेजों के आने के बाद हमने चूना लगाना सीखल लिया तो लोगों से कह ये चूना लगाओ मत चूना खाओ ये चूना खाने के लिए हाँ बस इतना ही विनम्रता से कहीजाईगा कि तंबागू के साथ मत खाओ उसको खाना है तो दही में डाल के खाओ उसको खाना है तो दाल में डाल के खाओ उसको पीना है तो पानी में डाल के पियो मामुली सी मात्रा जीरे के दाने के बराबर गेहूं के दाने के बराबर दही में नहीं तो दाल में, नहीं तो सबजी में नहीं तो पानी में आसानी से खाया जा सकता है और बहुत बड़ा कैल्शियम का शुरूत है भगवान ने इतना बड़ा कैल्शियम का शुरूत इस देश को दिया है शायद ही किसी देश में होगा वो चूने का पत्थर ही है जिससे हम सीमेंट बना रहे हैं चूने का पत्थर ही है जो बीसियों तरह के उद्द्योग में जा रहा है वो ही चूना हमारे मरीजों के कैल्शियम की पूर्ती में बहुत बड़ी भूमी का निभा सकता है तो यह साधरन सी बातें आम आदमी के दिल दिमाग में बहुत जल्दी बैठ जाती है लेकिन आप कहेंगे तो जादा अच्छे से कोई दूसरा कहेगा ना तो कुतर करेगा तुम क्या डॉक्टर हो तुम को क्या मालूम है लेकिन जब कोई डॉक्टर उसको कह रहा है तो बहुत गहराई से एक तो परमपरा से आई हुई है बात चुना उसके दादा जी खाते थे, दादा जी के दादा जी खाते थे, वो भी खाते थे, देखा है उसने फिर आपने और जोड़ दिया उसमें कि ये केलशियम का सबसे बड़ा बंडार है तो बात तो पक्की बैठ जाएगी उसके मन में फिर वो अपनी जीवन शैली को इस तरह से बना लेगा कि सेंडोज की गोलियां खाखा कर करोड़ों रुपए एक विदेशी कमपनी को देना क्योंकि आप जानते हैं सेंडोज जो है विदेशी कमपनी है उसके करोड़ों रुपए का धंदा सिर्फ ये गोलियों का ही है और ये धंदा हम भारतवासीों के अंजाने में गेर जानकारी में हो रहा है अगर ये जानकारी बढ़ जाए भारतवासीों की तो बहुत बड़ा काम आप सब मिल कर कर पाएंगे तो मेरा एक ही विनमर आप से कहने का प्रयास है वो ये कि आप थोड़ा education, किसी भी patient को थोड़ी education दीजे, थोड़ी सिक्षा दीजे, सामन निग्यान उसको बताते जाएए, ताकि वो गंभीर बीमारियों से बचता रहे, अपने परिवार को भी बचाता रहे, बहुत दुख होता है कि भारत में 60-70% बीमारियां खराब पानी के कार अब मरीजों को और हमारे देश के सभी साधरन नागरिकों को ये बताया जा सकता है, कि भाई पानी को ठीक करके पीओ, उबाल करके पीओ, चान करके पीओ, इसकी गंदगी से आप इतनी बीमारियों से परेशान हो, डाइरिया तो आप जानते हैं कि खराब पानी से ही होता ह है जा तो आप जानते हैं खराब पानी का ही दुश्परिनाम है, आप तो जानते हैं लीवर की कई सारी बीमारियां, बहुत सारे गंदे पानी के कारण, खराब पानी के कारण हैं, तो ये साधरन साधरन सी बात हैं, हमारे मरीजों को ध्यान में आप लाते रहें, और उनको थोड़ा एजुकेट करते रहें सिक्षित करते रहें तो बहुत बड़ा काम आप सब कर सकते हैं